हलो बच्चों आज मुझे आपकी मदद चाहिए I really really need your help मुझे लगता है कि अब आप ही कुछ कर सकते हैं करोना को हराने के लिए कुछ बड़े हैं बस नाम के ही बड़े होते हैं इन बड़ों को जगाना है और करोना को हराना है इन बड़ों को समझाना होगा कि करोना वाइरिस से लड़ने के लिए घर से बाहर जाने में कोई बहादुरी नहीं है घर पर रहकर लड़ना होगा घर पर रहकर हिम्मत दिखाने होगी मैं जानता हूँ कि कुछ बड़े हैं जो किसी की नहीं सुनते हैं पर आपकी सुनेंगे जब आप उन्हें समझाएंगे जब आप उन्हें बताएंगे कि अगर उन्हें आपकी फिक्र है आपकी फैमिली की फिक्र है तो वो सोशल डिस्टिंसिंग की याने की physically एक दूसरे से दूर रहने की importance को समझेंगे और सारे rules follow करेंगे आप करेंगे ना मेरा काम और हाँ आप सब आपका भी अपना भी पूरा पूरा ध्यान रखें हम सब को इसमें साथ आना है इन बड़ों को जगाना है और करोना को हराना है और व法णात। लव यॉँ और यॉँ भुच्ट इन्यार्ट आपकाटाओंगगश्ट बिभस तर सहारा विए इन अजए पूराइंग झाल्बोनगश्टवटर्यादवश्ट और प्यूराइंगश्ट इना इन अपना लिए और बड़ब। अब लेगाए तायम थीजिनी प्रकार्वा वाया वाया थाड़ नगए की टीजिनी इन सूटीफ नगवाने की टीनी बट शिए टीजिए मतिया सब्साइब है टीजिया झालस इनी टीजिए कोलोड़ गाल गालेफिहीं फैसलिए हैं विटीशरा संपचार गालेफिए इस वेरी इंपोर्टन विए इस वक्रेजी लाइफ एंड फास्ट पेस्ट लाइफ आ लिए वन देश नमस्ते जैसा कि आपको पता है कि हमारे देश में और पूरी दुनिया में इस वक्त कुरोना वायरस का अतंग है और इसे रोकने का सिर्फ एक तरीका है सोचल डिस्टेंस हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी 21 दिन का लॉक्डान खुशित किया है और मैं उमीद करता हूं कि और मैं यह चाहता हूं कि आप सब इसमें अपना पूरा सा योग दें क्योंकि इस चेन को रोकने का सिर्फ एक तरीका है कि हम सब अपने अपने घरों में इस वक्त बने रह हुआ अरे मैं आज तक बिमारी नहीं हुआ तो मेरे दोस्त यह आपकी गलत में है यह वाइरस किसी तरह का भी अभाव नहीं करता है यह कभी भी कहीं भी किसी को भी हो सकता है और इसे बचने का सिर्फ एक तरीका है सोशल डिस्टेंसिंग तो प्लीज आप अपनी लोकल झाल्ड, तक न्या को today was an amazing experience I never fell so emotional and connected with everyone everyone the way everyone came out it gave me so much hope and positivity that we can do this we can be aware we should stay at home we should try and not spread this and just be safe and really thank are all the people in the services who are going out day and night and the medical team, he people who are providing for us, they are looking after us, they are just our heroes in today's time. I really like when all this was happening, all the balconies were full, people were cheering, I really felt emotional, I cried and I think these were happy tears where you feel with वे लुफ अगली एंग्ज़ू एट नियूए पोस्तिविति एंगिवले। विविप एपूजिए वे लूटनी में आटेस्थितिएाई टोब आटेशिय। वे तोबे वे समाराइब वीर ले यह रायां on And we proved it to ourselves that no matter how many differences we have between us, each other, we are all one. Yeah, the test though is now that, you know, we need to contain ourselves and stay inside. Only step out when it's really, really urgent. Otherwise, stay in and stay safe. Stay in, stay safe. दोस्तों आप देख रहे हैं आजकल करोना वाइरस के वएज से लोग कितने परिशान हो रहे हैं और नियमों के अनुसार सरकार भी कह रही है कि इधर से भार मतनिक लोग इससे इडिवारी फैलती है जो हम सब के लिए लुकसान देखा हैं. तो घर में बैठे बैठे भी हम लोग कभी बोर हो जाते हैं कि घर में कितना बैठे हैं यार कितना समाचार सुनें कितनी पिच्छरें देखें कितना एक तुसरे के चेहरे देखते रहेंगे. कि मुझे भी थुढ़ा लगाएं हैं थुढ़ा थे यारर बहु निकलते हैं ह। हूं थोड़ा सा थैल के आता हूं मैं निकल ने लेगा मीडा मैं पड़ा है मैं निछे जा रहा हूं, तेरा टहल निकली है, नहीं जानेगा! बेटो जानेगा! नीछे compound, building में लिए आप टहल के आता हूं, नहीं जानेगा! कि लेंजाने का, बोलते में TV पर सब लेग बोल रहे हैं, हमेते भेचम भोले ना, यह जाने का… गोंड़े हु छूप बयटे हु, चूप बयटे हु, मेरे पेट में में जी भी केशा है, गोंड़े। 15 पिंजित में क्या होता है? बेगो! जानने का नहीं! बेगो करोना तो तैंक यू वेरी वेरी मच अब अपील ये है ये जो गवर्मेंट है ये आपके लिए और हमारे लिए हम सब के लिए बोल रही है तो इसको सीरिसली लो अफ़ाएं मत पहलाओ ये हमेशा से एक प्राब्लम है कि सब को ऐसा लगता है कि ये हमारे साथ नहीं किसी को भी हो सकता है बस में ट्रेन में मार्केट में हर जगा तो काय कोई पंगे ले रहे हो बाहर जाना ये पबलिक हॉलिडे नहीं है भाई ये बड़ा सीरिस मामला है ये सब बंद करो मास्क पहनो प्रेट करो अपने आपको हाथ दो साफ सुत्रे रहो लोगों से दूर र को अगर किसी की जान बच रही है जाने बच रही है सैख रो जाने बच रही है आपकी खुद की तो क्यों नहीं कर रहे हो आप करो यार ये सिंदगी का सवाल है करो ये प्लीज दर्ख्वास्त है थांक यू अज़ दो पार ये सबस्क्राइब लक्राइब स्ट्रे जाने बच्छाइब पर ये से डिए उन्ट्राइब इस तो दो आइए अटे अच्छ तीम थे रहां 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 प्रवफश्त है लिए अटे पॉजितिव रहो पॉजितिव रहो एंगेड करो तिल इस ताइम चेंज़ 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 रहो बेटर बटर मेंबर वी अग्ज़ शरूशन, स्टेवम हर बार मैं आपसे दिल की बात प्यार से बोलता हूँ पर आज कसम से इतनी खुंदक आ रही है न कि कुछ गलत से अपना कर मूझ से निकल जाए तो मुझे माफ करता हूँ पर दिमाग हिल गया कर कुछ लोगों को किसको लॉकडाउन का मतलब समझ नहीं आ रहा है लॉकडाउन का मतलब होता है घर पर रहो घर के भीतर रहो परिवार के साथ रहो सडक पे तफ्री करने के लिए निकल ना जाओ बड़े बादूर बन रहे हो आप लोग भार जाके यह सब धरी की धरी रह जाएगी यह सब आपकी बादूरी सब इधरी रह जाएगी खुद भी हस्पिताल जाओगे और अपने परिवार वालों को भी साथ ले जाओगे माँ बैन बाप बीवी सब के सब पहुंच जाएंगे कोई नहीं बचेगा अगर ध्यान नहीं रखोगे यार अकल का इस्तमाल करो हाद जोड़ के कह रहा हूं मैं फिल्मों में स्टंट कर किता हूं काडिया उड़ाता हूं हेलिकाप्टर से लड़ लटकता हूं बहुत कुछ करता हूं पर सच में कह रहा हूं जान सूखी हुई है मजाख नहीं है इस ताहं ये बिमारी के सामने सबकी हालत बुरी है, पूरी दुनिया की बुरी हालत बुरी है अपने परिवार के हीरो बन सकते हो तुम लोग जिन्दगी के खिलाडी बनो सिर्फ घर पे रहो बस घर पे रहो जब तक सरकार के रिए घर पे रहो इससे आपकी जान बची रहेगी आपके परिवार की जान बची रहेगी करोना के खिलाफ जंग छिड़ चुकी है हमें इसे हराना है इस डिजीज को हराना है कोई चॉइस नहीं हमारे पास बाकी अगर कोई लड़ाई होती कोई जंग होता तो मैं आप लोगों से कहता है चलो उठो वीरो सेने को लड़ो लेकिन ये जंग इसके लिए मैं आप लोगों को कहूंगा हाथ दो के सरफ घर पे बैठे रहो बस बैठे रहो चुप चाप अंदर ही रहो जब तक सरकार नहीं कहती है बाहर मत आओ मैं फिर आऊंगा आप लोगों से पूछने की कि आप लोगों खिलाडी बने हो या बेवकूफ बने हो गर पे रहो देने बाद दोस्तों इस करोना वाइरिस का अब तक पूरी दुनिया में कोई पक्का इलाज नहीं मिला है लेकिन फिर भी हम घर बैठे बैठे अपनी अपने परिवार वालों की और अपनी सोसाइटी में रहरे लोगों की जान बचा सकते है इस वक्त हर एक इनसान जो घर बैठा हुआ है वो लोगों की जान बचाने में मदद कर रहा है इसलिए प्लीज घर बैठो इंडिया अपने घरवालों को अपने दोस्तों को अपने घर में काम करने वालों को उनको भी यही नसीहत दे घर बैठें, अपने परिवार के साथ time spend करें, टीवी देखिए कोई ना कोई नई होबी में इन्वेस्ट कीजिए find something to do लेकिन प्लीज घर से बाहर ना निकले डॉक्टरों की आवाज सुने प्रधान मंत्री की बात सुने और हम जल्दी इस मुझीबत से बहार आ जाएंगे लेकिन तब तक के लिए घर बैठ बंडिया stay home stay home करोना वायरिस से बड़ी चुनोती इस दुनिया के सामने पहले कभी नहीं आई इस चुनोती का सामना हम सब मिलकर कर सकते हैं हमें सिर्फ अपने परिवार के साथ अपने घर में रहना है बस इतना ही करना है और हम यह लड़ा ही जीच सकते हैं अगर हमें लगता है कि हम कुछ दिल बाहर होकर आते हैं अपने दोस से मिलकर आते हैं ये बहुत बड़ी गल्ती होगी और ये गल्ती बहुत नहींगी पड़ सकती है प्लीज अपने घर पे रढ़िये अपने परिवार के साथ और ये लड़ाई जिती है घर वैटो हिंगे गार नमस्ते तूफान की हालात हैं ना किसी सफर में रहो पंचियों से गुजारिश है अपने ही शजर में रहो इद के चांद हो अपने ही घर वालों के लिए ये उनकी खुशकिस्मती है उनकी ही नजर में रहो माना बंजारों की तरहां घूमे हो डगर डगर वक्त का तकाजा है अपने ही शहर में रहो तुमने खाक चानी हैं हर गली चौबारे की थोड़े दिन की तो बात है अपने ही घर में रहो दोस्तो इस वेरी इंपॉर्टेंट मौजूदा हालात में जो भी चल रहा है किसी भी वज़ा से किसी भी बोरियत से गुसे से प्रेसलेसने से खर से बाहर बतने के लिए हैं जो हो रहा है वो खतरनाक है आपकी लापरवाही बहुत लोगों को नुकसान पहुचा सकती है आपको आपके घरवालों को और पूरे देश को पूरे दुनिया को Stay at home So I see some people still on the road outside I see some videos and Yeah it's just heartbreaking for me to see that people are not taking this that seriously and please understand guys यह बहुत जरूरी है हम सब के लिए किसी को घर पे बैठना अच्छाने लगता है किसी को मजा नहीं आ रहा है हम मेंसे किसी को मजा नहीं आ रहा है कि हम घर पे बैठे है हमारे कल्चर में ही नहीं है कि अखेले अपने आपको बंद करके बैठ जाओ यह हमारे कल्चर में ही नहीं है लेकिन क्या है कि अगर यह हम अब नहीं करेंगे तो हम यह कभी नहीं कर पाएंगे और इसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे लेकिन उससे जादा सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अगर स्वास्ती नहीं रहेगा, जानी नहीं रहेगी, तो यह सब चीजे कुछ काम की नहीं है। So, my appeal to everyone, I'm sorry if I'm coming across as a teacher and छोटा मूँ बड़ी बात, लेकिन प्लीज, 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 आप कोशिश करिये कि आप सब घर पे रहे, self-quarantine में रहे, social distancing करिये, और कुछ वक्त की बात है, अगर हमने यह कर लिया, तो हम करोना वारिस पे सजीग जाएंगे। So, please, please, please guys, let's do this together.